एपिसोड 32 की स्टार्डिंग होती है और ग्रेंटपा कहते हैं तुम हुआन पर क्यो चल ला रहे हो मैंने यहाँ उसे इसलिए बुलाया है ताकि मैं उसे तुमसे मिला सकूँ और यह तुम्हारा किस तरीकी का एटिट्यूड है फिर फैंक कहता है ग्रेंटपा आप बहुत ब सक्फ़न करा है तुम हो कोन तुम्हें लगता क्या है है तुम्हें इस चीज ते दो्डते है और कहते हैं तु इदर आ तेरे को मैं बताता हूं बाहर निकल यहां से और यह तुझ का रुख मत जाना कि तुझे खाना मिलेगा, मैं तुझे पसंद नहीं कहता, फिर फैंक कहता है, धन्यवाद दादा जी, और हाँ, दुबारा मुझे कॉल मत करना, और मुझे ऐसी blind date भी मत देना, ये थोड़ा अजीव लगता है, फिर grandpa कहते हैं, और तु दुबारा ऐसे में कौन सोचेगा, फिर servant कहता है, master, शान दो जाएए, आपको ऐसा नहीं लगता है, इन्होंने जैस बच्चे का दूंडा है, वो दिखने में बिल्कुल इनकी तरह ही है, फिर grandpa कहते हैं, बिल्कुल उसकी तरह, क्या ऐसा कोई chance है, कि वो उसका बेटा हो सकता है, किसी इस दिन उस बच्चे को यहाँ नहीं कोईश करो, मैं उससे मिलना चाता हूँ, फिर servant कहता है, यह तो मुश्किल हुआ क्योंकि young master खुद बहुत ध्यान से उसकी care करते हैं, फिर grandpa कहते हैं, तो फिर चुपके से उसे ले आओ, पर मुझे उस बच्चे को देखना है, फिर grandpa मन living room में जाता है और रिशी को बलाता है, फिर रिशी कहता है, डैड आप वापस आ गए, फिर फैंक कहता है, रिशी तुम्हें अपने डैड के सामने इतने सीरियस रहने के जरूरत नहीं है, फिर रिशी कहता है, मुझे लगता है कि ऐसा करना अच्छा है, जमराट और उसकी प्रजा, फादर और सन, मैं अभी भी तीन से धान्त और पांच सद्गुणों का पालन करने की आवश्च रखता है, फिर फैंक कहता है, पर तुम्हारे डैड नहीं चाहते कि तुम पास साल की उमर में ऐसे आउट डेटिट चीज़े अपने पास रखो, फिर रिशी कहता है मैं नहीं करूंगा, बढ़ाई पुरानी आदतों को छोड़ने में मदद कर सकती है, फिर फैंक कहता है, तुम तो सच में भूल गए, वैसे किंडर गार्डन में क्या तुमने दोस्त बनाए, फिर यशी कहता है, हाँ, एक को बनाया है, उसका नाम है, श्यामो शैन, फिर फै कहता है, मैं उन सब बच्चों से बात नहीं करता मॉम, और इसके साथ हमारा यह एपिसोड यहीं खतम हुचाता है, कमेंड में बताइए, आपको यह एपिसोड कैसा लगा, और लाइक, शेर, सब्सक्राइब कर देना, अगला एपिसोड बहुत जल आएगा,